बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome back to anushy kitchen. आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही सिंपल और इजी सी रेसिपी शेयर करने लगी हूँ। सबसे पहले दो टमाटर और चार से पाँच हरी मिर्चें उनको काट के ब्लेंडर में डाल दें और एक कप पानी डाल के उसका अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लें। बहुत अच्छे से आपने इसको ग्राइंड कर लेना है, स्मूथ सा पेस्ट बन जाए। ये देखिए बहुत अच्छा सा पेस्ट बन चुका है। अब आपने इस पेस्ट को एक साइड पर रख देना। अब आपने एक कप oil को गर्म करके उसके अंदर आपने आलू को इस तरीके से आपने गोल गोल उसकी katliyan सी काट के वो आपने oil में डाल के उसको अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। फ्लेम आप आपने थोड़ी सी हाई रखनी है। इसका अच्छे तरीके से जब फ्राई हो जाएंगे इसके ऊपर एक लेयर सी आ जाएगी, मतलब हमने इसको फिफ्टी परसेंट हमने इसको पकाना है। फिफ्टी परसेंट जब गल जाएंगे तो आपने इनको निकाल लेना है, एक, एक साइड पे आपने निकाल के रख लेना है इसको। ये हमने सारी katliyan निकाल ली हैं। अब एक्स्ट्रा oil हम निकाल देंगे। अब थोड़े से oil में हमने ज़ीरा डाल के उसको थोड़ा सा फ्राई कर लेना है। अब इसके अंदर अदरक और लहसुन एक एक चम्मच आपने डाल के उनको अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। हमारे अदरक लहसुन अच्छे से फ्राई हो गए थे। अब इसके अंदर जो हमने स्टार्ट में पेस्ट बना के रखा था टमाटर का, वो आप इसमें ऐड करें और इसको चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे तरीके से पका लें। देखिए हमारा बहुत अच्छा सा पेस्ट तैयार हो रहा है। इसको पकते हुए चार से पाँच मिनट हो गए थे। देखिए इसका oil भी सेपरेट हो गया है। अब इसके अंदर हमने मसाले ऐड करने हैं। red chilli, धनिया पाउडर, हल्दी, garam masala, नमक, ये सब चीज़ें डाल के आपने इनको अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। जैसे टमाटरों के पेस्ट के साथ आपने इस मसाले सारे को अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। देखिए बहुत अच्छा सा फ्राई हो गया है, oil भी सेपरेट हो गया है, अच्छे से भून चुका था ये। अब इसके अंदर हमने जो फ्राई किए हुए आलू थे वो डाल देने हैं।
अब आपने इसको बहुत ज़्यादा नहीं हिलाना क्योंकि ये आधे पके हुए हैं तो ये बहुत जल्दी टूट जाएंगे। बस इनको हल्का हल्का सा आपने इस तरह हिला के थोड़ा सा इसके अंदर पानी ऐड कर देना है ताकि जो इसके अंदर हल्की सी कसर रह गई है इसको गलने में वो अच्छे तरीके से ये गल जाए। बस इस तरह आराम आराम से हिला दें। बस इसको ढककर चार से पाँच मिनट के लिए पका लें। ये देखिए चार से पाँच मिनट हो चुके थे, पानी भी ड्राई हो गया है, आलू भी बहुत अच्छे से गल चुके हैं। देखिए अभी हम चेक करते हैं। ये देखिए माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से ये गल चुके हैं। बस इसके ऊपर आपने हरी मिर्चें, धनिया, इस तरह जो कुछ भी डालना चाहें डाल के उसको, अगर आपको हरी मिर्चें नहीं पसंद, ज़्यादा spicy नहीं आप पसंद करते तो आप ये ना डालें। बस आपने इसको डिश आउट कर लेना है। बहुत ही सिंपल और इजी सी रेसिपी है, आप जब चाहें इसको बनाएं, बहुत ही जल्दी बन जाती है। आप इसको नाश्ते में भी बनाएं, पराठे रोटी के साथ आप इसको खाएं, इंजॉय करें। इसी तरह की इजी और मज़ेदार सी रेसिपी के लिए मेरे चैनल anushy kitchen को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching Anushy kitchen.